विल्कम बैक तो चैनल लोट्स विकास वाचिंग वाइसर टेक तो गाईस इन इस वीडियो MI ने अपना एक निव वाच लॉंच किया है और गाईस यह MI की खुद की वाच है और यह वाच बिल्कुल Apple वाच जैसे जैसे की Apple वाच होती है Apple वाच की डिजैन जैसे होती है वैसी गाईस यह Apple वाच है और गाईस इस वाच में हमें कुछ MIUI वाला ओप्सन्स मिल जाता है और गाईस यहां पे कलरफुल UI और बहुत सारे ऐसे फीचर्स मिल जाते हैं जो कि हमें कोई वाच में नहीं मिलते हैं और यह स्वामी की या फिर MI क वाच है तो इस भी बहुत सारे ऐसे फीचर्स है और गाईस MI ने इसमें बहुत नियो नियो भी किया है और इसके सॉप्ट्वेर हाडवेर बहुत ही पावरफुल लाया गया है तो गाईस इस वीडियो में में इसी वाच इसका रिव्यू करेंके बताएंगे कैसी यह वाच कब लाउंच होगी और कितने प्राइस में लाउंच होगी इसके लिए आप इस वीडियो को देखते रही है और अगर आपने चल्पने अच्छों को जरूर सब्सक्राइब करिए और बेलों दो दो तक मार वीडियो की नोटिफिकेशन आपको चले गाईस वीडियो को नहीं है यह माई खुद की वाचे और कि इसे अपने फीचर के दौरार लांच किया है और यह वाटिश आगए जिसे प्रकार से उसका से नहीं टाहिए स्वामि की भी यह बारे में बताते है आपको इसके बारे में बताते हैं सबसे पहले हम बात करते हैं इसके हाइलाइट की इस वाचेस को MI ने खुद लॉंच किया है इसलिए इसका नाम ही रखा गया है MI Watch मतलब कि मुश्किल से एक विक के अंदर इस वाचेस को लॉंच कर दिया जाएगा और इस वाचेस में तीसरा हाइलाइट है कि यह जो वाचेस इसमें एपल वाच जैसे डिजाइन मिलती है जैसे कि आप इसकी कुछ फुटिज देख सकते हैं कि यह वाचेस बिल्कुल से मैच एपल वाचेस जैसे आपको इसमें डिजाइन मिल जाती है जिसके बाद हम अगर इसे यूज करेंगे तो यहां पर गाइस हमें नहीं पता च distances सकते हैं क्योंकि इस Watches में घृ जो इसमें बहुत ही big screen मिलती है अडर वाचेन के comparison में यre को स्मॉड फीछ न मतलब कि जैसे कि मोबाम मेंетр रिजेक्ट करना वंड करना और बहुत सारे ऐसे प्यचर्फ मिल दुपत हम पस्र के साथ आते हैं और चुल यह MIUI पर run करेगी मतलब कि जैसे कि आपको मुबाय में MIUI वाला options मिलता है उसी प्रकार से इसमें भी हमें MIUI वाला options मिल देता है जिसके बाद हम बड़े आराम से MIUI के वर्जन वाले watches को यूज कर सकते हैं और बाद में आपको तो ज्यादा से ज्यादा update मिलते रहेंगे जिसके जो processor है बहुत ही तगरा दिया गया है वो भी Qualcomm का 3100 वाला processor दिया गया है और इस processor की मदर से यह जो watches यह बहुत ही powerful watches रही और जिसके बाद हम बड़े आराम से इस watches में तमाम प्रकार के features को यूज कर सकते हैं और इसमें जो new features है वो है कि इसमें guys हम video को play कर सकते हैं मतलब कि guys हम किसी भी message को हमें कोई video message आता है या फिर कोई चीज video हम play करना चाते हैं तो हम बड़े हराम से इस watches में video play कर सकते हैं और यही इसका new features है जो कि अभी तक किसी watches में नहीं है और यह जो feature से बहुत ही कमाल का लगा मुझे इसी MIK watches में और guys यहाप हमें कुछ buttons मिल जाती हैं जो कि controlling करने के लिए होती है कुछ function के जो कि guys आपको तो पता ही कि power on power power off वाली buttons को हरी watches में मिलते हैं लेकिन कुछ और buttons मिल जाती हैं जो कि हमें smartphone में मिलती रहती हैं वैसे कुछ buttons मिल जाती हैं हमें इसके कुछ function को control करने के लिए तो guys यह कुछ है इसका features अगर हम बात करते हैं इसके color variant की तो guys यहाँ पर में दो color variant मिल जाता है एक है white दूसरा black और बस यह watches दो ही color variant पे आती हैं आगे देखते हैं कितने color variant पे आती हैं लेकिन यह 5 November को दो ही color variant में launch होगी और इस 5 November को इसका बहुत ही special दीन होगा स्वामी के लिए MI के लिए क्योंकि इसके बहुत सारे product launch हो रहें जिसमें से सबसे जो main है MI की यह watches तो guys यह कुछ है इस watches का features I hope आपको इसके features समझ में आगे होंगे और स्वामी नहीं आफि MI नहीं इसकी pricing अभी नहीं बता है इसलिए मैं आपको इसकी pricing नहीं बता रहा हूँ आपको वीडियो पसंद है होगी अगर वीडियो चलिक तो लाइक जरूर करिये और कमेंट तो आइव वीडियो केश लेगी और अगर आप में चलतने हैं चाहिक को जरूर सब्स्क्राइब करिये और बेले को दोते को आपको चेमिलते के लिए वीडियो में agile say do something new do something different thanks watching और